आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Ahmedabad Kevadia Seaplane सर्विस की। बार बार Maldives जाता है ये, बार बार। इसमें मैंने सेपरेट लिया, लेक्चर लिया हुआ है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी देखना है, सीधा ahmedabad जाओ, फ्लाइट लो, एक घंटे में पहुंच जाओगे, मजा भी आ जाएगी। seaplane सर्विस क्या किराया है, सब कुछ मैंने एक सेपरेट लेक्चर में कवर किया है। ये बार बार Maldives जाता रहता है, बार बार। Maldives जो है यहां से 1100 नॉटिकल माइल्स, एक नॉटिकल माइल्स लगभग 1.8 किलोमीटर के इक्वल होता है, 1700-1800 किलोमीटर हर वक्त जाता रहता है। तो ऐसा क्यों होता है, हम इस लेक्चर में जानेंगे। खर्चा होता है यार, ये इतना आसान थोड़ी ना है। Test Series हमने लॉन्च किया, आप जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं मुझे फॉलो करिए, मस्त मस्त आपके कमेंट्स आते हैं, पिक्स डालता हूं मैं। आप अभी मैंने एक बहुत बढ़िया पिक डाली तो उसमें कहते सर शादी करिए, लड़की ढूंढो तो शादी करें यार। ये है फोटो, इंडियन एक्सप्रेस, प्लेन ऊपर जा रहा है, पता नहीं कहां जा रहा है, माली जा रहा होगा। अब Ahmedabad Kevadia Seaplane जो है वो 16 फरवरी को वापस आ गया है Maldives से। दो हफ्ते का मेंटेनेंस टूर था, Maldives जाता है माली, और ये तीसरा मेजर सस्पेंशन था। 31 अक्टूबर को इसको लॉन्च किया गया था, मोदी जी ने खुद इसको इनॉग्रेट किया, और ये तीसरा मेजर सस्पेंशन था, तीसरी बार इसको सस्पेंड किया गया है। अब हम बात करते हैं कि एक्सपर्ट्स क्या बोल रहे हैं और क्यों ये बार-बार Maldives जाता रहता है। फाइनली इन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है। पहली बार ये गया था 4 से 5 नवंबर को, फिर 28 से आ, मतलब 4 से 5 नवंबर, फिर 28 नवंबर, 28 दिसंबर और अभी 2 फरवरी को। तो अब ये 16 फरवरी को वापस आ गया है। अब दोस्तों क्या है कि जिस तरीके से आपको अपनी गाड़ी की सर्विस करानी पड़ती है, वैसे ही आपको इस एयरक्राफ्ट की भी सर्विस करानी पड़ती है। क्या सर भारत में क्या एयरक्राफ्ट की सर्विस नहीं होती? होती है, बिल्कुल होती है। ये स्पाइस जेट का है, लेकिन ये बना Maldives में है। तो भैया जहां पे अब ऐसा थोड़ी ना है कि अगर आप मान लो कि आपकी टाटा की गाड़ी है तो आप महिंद्रा में चले जाओ, जाओगे तो टाटा में ही। लेकिन अब आप ये बोलेंगे कि सर Maldives वाले या स्पाइस जेट का है तो यहां पे ये जो भले ही ये बना Maldives में है तो यहां पे सर्विस सेंटर खोल दे, ऐसा नहीं होता। एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री है, थोड़ी सी अलग तरीके से चलती है। तो ये जो स्पाइस जेट है इसका मेंटेनेंस चेक जो है वो होता रहता है। ऑटर 300 एयरक्राफ्ट है, तो जब भी ये 124 घंटे फ्लाइंग आवर्स, 124 घंटे तक हवा में रहता है, एक साथ नहीं, धीमे धीमे धीमे, एक घंटा दो घंटा, अगले दिन और 3-4 घंटा, तो जब इसके 124 घंटे पूरे हो जाते हैं तब इसको मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है। जैसे बोलते नहीं है कि आपकी पहली सर्विसिंग या तो आप 15,000 किलोमीटर पे नहीं, 1000 किलोमीटर पे करा लो, या फिर आप 2 महीने पे करा लो, ऐसा बोला जाता है ना। तो इसमें भी ऐसा ही होता है कि अगर जैसे ही आपके 124 घंटे पूरे हुए आपको अपना प्लेन Maldives भेजना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं, मेंटेनेंस नहीं है जिस तरीके का इस एयरक्राफ्ट को चाहिए। तो इसमें सिर्फ फिजिकल सर्विस की बात होती तब तो भारत उसमें नंबर 1 है, सीधा गराज में ले जाओ, इस प्लेन सही कर दो, वो तो आपके ई रिक्शा को भी एरोप्लेन बना दे। बट इंफ्रास्ट्रक्चर एक अलग चीज होती है, फिजिकल सर्विसिंग एक अलग चीज होती है कि बाहर से उसको ठीक कर दिया, सर्टिफिकेशन चाहिए होता है बेटा। एयरक्राफ्ट की बात है, इसमें लोग जाएंगे, जरा सा भी खराबी आए ना सीधा एयरक्राफ्ट नीचे जाएगा, लोगों की जान जा सकती है। इसीलिए आपको सर्टिफिकेशन चाहिए होता है अलग अलग लेवल्स पे। तो ये जो फ्लाइट है ये Maldives में रजिस्टर है और इसीलिए एविएशन चेकअप वहीं पे ही होता है, क्योंकि उसी देश की ही ये प्रॉपर्टी है। अब यहां पे बाकी एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि भैया ये बहुत खर्चीला है, ये इतना आसान नहीं है। पहली बात तो हर जगह हमको टेम्पररी स्टेशन सेटअप करने पड़ते हैं। ये जाता है ahmedabad से मुंबई, मुंबई से गोवा, गोवा से कोचीन, उसके बाद Maldives. तो इसमें बहुत ज्यादा खर्चा है, लाखों का खर्चा है, ठीक है। बार बार हम जो भेजते हैं ना वहां पे, इतना तो पैसा आ नहीं रहा जितना जा रहा है। 1100 नॉटिकल माइल, सत्रह, सत्रह सौ, अठारह सौ किलोमीटर का पूरी जर्नी है ये Maldives बार बार माले जाने में, ये चीज है। तो इंडिया में मेंटेनेंस फैसिलिटी है नहीं, और मेंटेनेंस शेड्यूल हर 24 घंटे के बाद मैंडेटरी है, ये मैंने अभी आपको बता दिया, ठीक है। और ये लैंड और टेक ऑफ वाटर से ही करता है, पहिए नहीं लगे हुए हैं ना, seaplane है। seaplane का मतलब ही होता है कि जमीन पे थोड़ी ना दौड़ेगा, ये तो वाटर से ही टेक ऑफ करेगा। तो इसीलिए हमारे यहां वाटरवेज ऐसा थोड़ी ना, देखिए Maldives तो एक आइलैंड है, वहां पे तो वाटरवेज ही है, हमारे यहां है, लेकिन अब कहां आप उसको जगह जगह वाटरवेज, उसमें तो और खर्चा आ जाएगा। तो इसीलिए रेगुलर रनवेज पे ये लैंड कर ही नहीं। तो भारत में मेंटेनेंस हो सकता है, मेंटेनेंस बिल्कुल हो सकता है, लेकिन दोस्तों सर्विस कहां से लाओगे, सर्टिफिकेशन कहां से दोगे? भारत में अभी तक कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं जो सर्टिफाई करे। दूसरी चीज, भारत में साबरमती फ्रंट में ठीक है मेंटेनेंस और इधर वाटरवे बनाने की बात, वैसे तो वाटरवे है वहां पे, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की बात चल रही है। लेकिन Maldives में एक तो Maldives का एयरक्राफ्ट है, फिर दुनिया के सारे एयरक्राफ्ट जो सी प्लेन्स है ना, मतलब एक तरीके से सबसे बड़ा सिस्टम उनका है जो ये मेंटेन करता है। अब हमको किस तरीके का मेंटेनेंस, जो सी प्लेन्स हैं, किस तरीके के मेंटेनेंस की उनको जरूरत पड़ती है? देखिए यहां पे एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि हर दिन हमको इंजन को बंद करना पड़ता है। ahmedabad में हम माइनर मेंटेनेंस करते हैं क्योंकि बहुत ही कॉम्प्लेक्स एयरक्राफ्ट है, ट्विन ऑटर्स है, दो ब्लेड है, आपने देखा है ना, एक राइट में और एक लेफ्ट में। लेफ्ट इंजन जो है हर दिन उनको 60% कैपेसिटी में हम दौड़ाते हैं, ये देखते हैं कि प्रॉपरली फंक्शन कर रहा है कि नहीं। और इस समय हमको एयरक्राफ्ट को झुकाना पड़ता है थोड़ा सा एक साइड पे, और भी बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है जो एक तरीके से Maldives के ही पास है। अब देखिए बार बार seaplane सर्विस जो है वो सस्पेंड होती रहती है, इरेगुलर है, कभी चलेगा कभी नहीं चलेगा। अब देखिए दो हफ्ते बाद रिज्यूम हुई। स्पाइस जेट का यह कहना है कि देखिए, अ, जब तक कोविड नाइनटीन पैंडेमिक एंड नहीं होगा तब तक ये सर्विस जो है वो सस्पेंड, मतलब डिसरप्ट होती रहेगी, बीच बीच में रुका-, रुकावटें आती रहेंगी। मान लीजिए अब जैसे फरवरी में कोई किसी का फरवरी को प्लान है, 8 फरवरी को जाना है उसको, अब भैया प्लेन तो है ही नहीं, प्लेन का मजा गया। तो इसीलिए ये टूरिस्ट के लिए ही तो बना है ना प्लेन्स, कि आप सीधा Ahmedabad से केवड़िया जा सकते हो। अब जब उनको सर्विस ही नहीं मिल रही है, इरेगुलर है, फायदा क्या है? तो यहां पे स्पाइस जेट का कहना है कि भैया देखो, पैंडेमिक में इतना तो आपको झेलना पड़ेगा। एविएशन कंपनी पूरी कोशिश कर रही है कि और प्लेन्स खरीदे। देखिए ट्विन ऑटर जो है ये कॉम्प्लेक्स एयरक्राफ्ट है और कनाडा की एक कंपनी इकलौती मतलब दूसरी जो है वो कनाडा की एक कंपनी बनाती है, लेकिन कोविड 19 के कारण उसने अपने ऑपरेशंस को सस्पेंड कर दिया है। ठीक है, अभी वो प्लेन्स मैन्युफैक्चर कर ही नहीं रही है। एक बार जैसे ही वो रिज्यूम करेंगे फटाफट हम सी प्लेन्स को खरीदेंगे, हम और सी प्लेन्स को खरीदेंगे। अब पांच छह सात आठ सी प्लेन्स होंगे तो आप खुद सोचिए, एक मेंटेनेंस में जाएगा और दूसरे पे सर्विस जो है वो जारी है। अब इससे रेवेन्यू भी आएगा और जो खर्चा हो रहा है उसको भी कॉम्पनसेट कर दिया जाएगा। अब देखिए सी प्लेन जो है वो काफी एक्सपेंसिव है, ठीक है, ये बिजनेस मॉडल दूर से तो बहुत बढ़िया लगता है, लेकिन भारत एक मिडिल इनकम कंट्री है। भारत में हाई एक एवरेज पर कैपिटा इनकम जो है, एक एवरेज इंसान बीस हजार रुपए महीना कमाता है। और ध्यान दीजिएगा, ये एवरेज हमने तब निकाला है जब हमने भारत के 10 से 15 परसेंट सबसे अमीर लोगों को कंसिडरेशन में लिया है। पर कैपिटा इनकम आपको पता ही है ना कैसे निकालते हैं। तो पर कैपिटा इनकम की बात करें तो भारत में 10 से बीस हजार ऑन एन एवरेज कमाते हैं, और भारत में ज्यादा गरीब है, आधे से ज्यादा यहां पे गरीबी है। तो ये बिजनेस मॉडल, हालांकि भारत में दो तीन भारत बसते हैं, आप अगर सड़कों पे जाएंगे आपको इतनी महंगी महंगी कार्स दिखेंगी, आपको लगेगा ही नहीं कि यार वाकई में भारत में गरीबी है। लेकिन दोस्तों ये चंद शहरों में है बस। भारत के सत, भारत वैसे तो गांव में ही बसता है, तो भारत में सत्तर, साठ से सत्तर परसेंट अगर आप बात करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा पैसे वाले नहीं मिलेंगे। तो ये बिजनेस मॉडल वैसे बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, क्योंकि एयरक्राफ्ट में मेहनत लगती है और Maldives तो आपको भेजना ही पड़ता है। ठीक है, तो Maldives में ही सर्विस सेंटर है। और आपको बता दूं कि अभी seaplane सर्विस और जगह पे भी, अंडमान में भी seaplane सर्विस शुरू होने वाली है। तो मॉडल तो वैसे महंगा है, लेकिन आप ये देख रहे हैं कि ये मॉडल एक्सपैंड भी कर रहा है। अब एक और एग्जीक्यूटिव ने बोला है कि मालदीवियन मॉडल जो है वो काफी सक्सेसफुल है। देखो यहां पे लोग दो सौ ढाई सौ डॉलर के करीब देते हैं, रिटर्न फेयर जो है वो सात सौ डॉलर के करीब जाता है। ठीक है, ये मालदीवियन मॉडल की बात है। तो वहां पे तो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल है भाई। Maldives में seaplane सर्विस आपको बहुत ज्यादा मिलेगा, काफी महंगा है, आप खुद देखिए। ठीक है, तीस से चालीस हजार रुपए आपको पे करने पड़ सकते हैं अगर आप Maldives की seaplane सर्विस जो है वो यूज कर रहे हैं। लेकिन भारत में क्या है, भारत में देखिए जहां पे Maldives में ढाई सौ डॉलर तक जाता है, भारत में सिर्फ पचास से सौ डॉलर है केवड़िया में। सिविल एविएशन मिनिस्ट्री की जो उड़ान स्कीम है, उड़े देश का आम नागरिक, इस पर मैंने सेपरेट लेक्चर भी लिया है, तो खाली आपको पंद्रह सौ रुपए में seaplane सर्विस मिल जाएगी, जिसमें अट्ठारह सीट, उड़ान के तहत आपको अट्ठारह सीट्स मिलती हैं। मतलब एक फ्लाइट में नौ सीट, यहां पे आना जाना दोनों काउंट कर रहा है। तो फर्स्ट रिटर्न जर्नी जो है उसको डिस्काउंटेड रेट में दिया जाता है।
Viable viable gap funding, जो भी आपको लॉस होगा वो सरकार देगी, ठीक है। सरकार एक तरीके से कंपनसेट करती है, सरकार पैसा देती है। तो जो भी डिस्काउंटेड रेट यहां पे ऑफर किए जाते हैं, जैसे मान लो कि फ्लाइट है तीन हजार रुपए की, लेकिन यहां पे जो कंपनी है जैसे स्पाइस जेट उसको दो हजार में बेच रही है। अब हजार रुपए का डिस्काउंट तो ये कौन देगा, कौन भरेगा? सरकार देती है, ताकि लोग जो है वो ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सके। लेकिन अगर सीट नहीं बिकी तब आप क्या करेंगे? फ्यूल तो उतना ही लगना है ना। यहां पे एग्जीक्यूटिव बता रहे हैं कि कभी-कभी तो हम तीन पैसेंजर्स के साथ गए हैं। तो एविएशन कंपनी ने बोला है कि सरकार से उन्होंने रिक्वेस्ट की है, गुजरात सरकार से, कि viable, viability gap funding agreement जो है वो थोड़ा सा चेंज किया जाए, जिसमें सरकार जो है वो फाइनेंशियल सपोर्ट देती है। तो अब ऑप्शन क्या है? क्या हम एम्फीबियस एयरक्राफ्ट जो पानी में भी चलता है, एम्फीबियंस क्या होता है जो पानी में भी रहते हैं लैंड पे भी रहते हैं, वो यूज करें, क्योंकि सी प्लेन तो खाली पानी में चलेगा। अब देखिए ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है। क्यों ऑप्शन नहीं है? क्योंकि जो पहिए होते हैं ना एम्फीबियस, वो पानी में रहते हैं, और जो पहिए होते हैं वो कम से कम चार पांच सीट्स खा जाते हैं, कम से कम। तो भाई आप एक बात बताओ कि एक अभी आप सी प्लेन देख रहे हो, उस पर आप नौ लोगों को बैठा के जा सकते हो, लेकिन अगर आप एम्फीबियस एयरक्राफ्ट में जा रहे हो तो उसमें आप सिर्फ चार से पांच लोगों को ही बैठा सकते हो। तो चार लोगों का पैसा गया, तो ये तो घाटे का सौदा हो गया ना भाई। मेरी कार में अगर कैपेसिटी दस लोगों की है, मान लो मैं कमर्शियली अपनी कार चला रहा हूं, दस लोगों की कैपेसिटी है, तो और दूसरी कार है जिसमें पांच लोगों की कैपेसिटी है, तो मैं दस लोगों वाली कार यूज करूंगा ना, जिससे मुझे ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू आए। तो और दूसरी चीज है कि सी प्लेन सर्विस आसान होती है, एम्फीबियस कमर्शियल ऑपरेशंस जो हैं वो बहुत ज्यादा वायबल नहीं है, उसमें पैसा बहुत लगता है और नंबर ऑफ पैसेंजर्स भी कम आते हैं। देखिए जो व्हील्स होते हैं ना वो वाटर में ही होते हैं। एम्फीबियस एयरक्राफ्ट की सबसे बड़ी बात यह होती है कि वो लैंड पे भी जो है वो मतलब लैंडिंग जो है उसकी जमीन पे भी हो जाएगी, क्योंकि व्हील्स होते हैं, और सी प्लेन में वो समुद्र में ही रहेगा। तो अब जो व्हील्स होते हैं वो कंटिन्यूअसली अंडर वाटर रहते हैं। अब वाटर में अगर आप ये सब कर रहे हो, मेटल इंटरैक्ट हो रहा है वाटर से, तो कोरोजन हो जाएगा ना, जंग लग जाएगी, खतरनाक। खतरनाक मतलब कि ज्यादा पैसा लगेगा, कोरोजन को ठीक करने में ज्यादा पैसा लगता है, है कि नहीं? तो इसीलिए पैसा ज्यादा लगेगा एम्फीबियस एयरक्राफ्ट का, मेंटेनेंस उसका ज्यादा होगा। तो ये डेफिनेटली बेटर ऑप्शन नहीं है। सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है कि अभी कुछ कंपनी जो है, जैसे कनाडा की कंपनी है और भी कंपनीज है जो सी प्लेन सर्विस प्रोवाइड करती है, जो सी प्लेन्स प्रोवाइड करती है, सी प्लेन सर्विस नहीं, जो सी प्लेन्स प्रोवाइड करती हैं, हम उनसे ढेर सारे एयरक्राफ्ट खरीद लें, उनसे एयरक्राफ्ट खरीद लो, ताकि एक मेंटेनेंस में गया दूसरा चल रहा है। तो ये लेक्चर था, इसीलिए बार बार Maldives जाता रहता है हमारा प्यारा सा सी प्लेन। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, तेरह हजार तीन सौ सब्सक्राइबर, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.